Hello friends, welcome to my YouTube channel The Curious Mind. आज का हमारा टॉपिक है नर्वस सिस्टम। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है हर एक मेडिकल स्टूडेंट के लिए और एग्जाम के बेसिस से भी ये क्या है, इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले हम समझते हैं नर्वस सिस्टम होता क्या है। उससे पहले हम आपको बता दें कि नर्वस सिस्टम के द्वारा हमारे बॉडी के हर एक एक्टिविटी को कंट्रोल की जाती है, चाहे वो हंसने से लेके रोने, दौड़ने, डांसिंग, हर एक एक्टिविटी किसके द्वारा होता है, नर्वस सिस्टम के द्वारा होता है। ठीक है, अब देखेंगे नर्वस सिस्टम मेनली होता क्या है। तो एक नॉर्मली हमने डिफिनीशन यहाँ पे दिया है, देखेंगे कि nervous system is a system that control the function of human body. ये एक ऐसा सिस्टम होता है जो क्या करता है, ह्यूमन बॉडी के जितने भी फंक्शन हैं वो सारे क्या करता है, कंट्रोल करता है। जैसे डाइजेशन से लेके और एक्सक्रीशन, उसके अलावा रिस्पायरेशन, हार्ट पंपिंग, सारी एक एक्टिविटी क्या करता है, ये नर्वस सिस्टम के द्वारा ही होता है। ये क्या करता है, it receive and store the message and effect the various physiological function. ये क्या करता है, जितने भी मैसेज होंगे बाय द न्यूरॉन्स, न्यूरॉन्स के द्वारा, न्यूरॉन्स आपके पता है कि हमारे बॉडी में हर एक जगह नर्व्स न्यूरॉन्स पाए जाएंगे, जिसके द्वारा क्या होंगे, इंफॉर्मेशन ब्रेन तक जाएंगे और ब्रेन से इंफॉर्मेशन क्या होंगे, हमारे बॉडी में भी आएंगे। तो इसका मतलब यही है, it receive and store the message and effect the various physiological function. क्या करता है, जितने भी इंफॉर्मेशन होते हैं हमारे मैसेज, हमारे ब्रेन को पहुंचते हैं और ब्रेन इंडिकेट करता है कि हाँ हम क्या करने वाले हैं, क्या बोलने वाले हैं, कैसे दौड़ रहे हैं, या फिर डांस करना है, एक्टिविटी क्या करना है। जैसे एक, एक सबसे नॉर्मल से एग्जांपल ले लीजिए, अगर हम क्या कर रहे हैं, किसी पिन से अपने फिंगर को प्रिक करें, तो प्रिक करेंगे तो डायरेक्ट इंफॉर्मेशन किसके दो, डायरेक्ट इंफॉर्मेशन कहाँ जाएगा, हमारे ब्रेन को जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारे बॉडी में हर एक जगह नर्व्स हैं, न्यूरॉन्स हैं, जिसके वजह से इंफॉर्मेशन हमारे ब्रेन को जाता है और हम तुरंत वहां से हाथ को हटा लेते हैं या फिर हमें दर्द का एहसास होता है। जैसे एक और एग्जांपल ले ले हॉट प्लेट का, अगर हम क्या करें, अपने फिंगर को हॉट प्लेट पर रखें तो क्या होता है, हमारे हाथ जलने की महसूस होती है। ये किसके द्वारा होता है, ये न्यूरॉन्स के द्वारा होता है, नर्व्स के द्वारा होता है। क्योंकि न्यूरॉन्स या नर्व्स जो भी होते हैं ये हमारे ब्रेन को इंफॉर्मेशन भेजते हैं कि हमारे हाथ क्या हो रहा है, जल रहा है, और तुरंत क्या करते हैं, हम अपने हाथ को हटा लेते हैं वहां से। तो नर्वस सिस्टम का यही काम है और ये हमारे बॉडी के हर एक एक्टिविटी को क्या करते हैं, मेंटेन करके रखते हैं।
The nervous system consist of neuron for information. देखिए अभी मैंने बताया कि नर्वस सिस्टम क्या करते हैं, न्यूरॉन्स को कंसिस्ट करके रखते हैं, किसके लिए, इंफॉर्मेशन के लिए, ठीक है। अब देखेंगे नर्वस सिस्टम को क्लासिफिकेशन कैसे हम क्लासिफाई किए हैं। पहला अगर देखा जाए तो इसको दो भागों में क्लासिफाई किया गया है। पहला है सेंट्रल नर्वस सिस्टम, दूसरा है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, ठीक है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम का मतलब क्या होता है, मेन सेंटर में हो, क्या हो, सेंटर हो। जैसे यहाँ हमने दिखाया है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, तो ब्रेन क्या है, बॉडी के एक सेंटर में है, और स्पाइनल कॉर्ड भी क्या है, बॉडी के एक सेंटर में है। दूसरा है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। पेरिफेरल मतलब क्या है, सेंटर से हटके, पेरिफेरल मतलब साइड वाइज। ब्रेन क्या है, ब्रेन हमारे सेंटर में है, स्पाइनल कॉर्ड क्या है, हमारे सेंटर में है, लेकिन इसके नीचे नर्व्स होंगे, वो thirty pair, thirty one pairs nerves होंगे, जो स्पाइनल नर्व्स होंगे और, और भी नर्व्स होंगे जो निकलते हैं। तो ये सारे किस में आएंगे, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में। तो पहले हम देख लेते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम के बारे में। तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में क्या है, ब्रेन है और स्पाइनल कॉर्ड है। आपको पता है कि ब्रेन जो है ह्यूमन बॉडी में सबसे इंपॉर्टेंट एक आर्गन माना गया है, जो हर एक एक्टिविटी को सोचने समझने, हर एक एक्टिविटी को क्या करता है, कंट्रोल करता है, ठीक है। अब देखेंगे तो ब्रेन को मेनली तीन भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है फोर ब्रेन, दूसरा है मिड ब्रेन और तीसरा है हिंड ब्रेन, ठीक है। तो फोर ब्रेन में देखेंगे तो सेरिब्रम है, थैलेमस है, हाइपोथैलेमस, और मिड ब्रेन एक ब्रेन स्टेम का पार्ट है, इसका कोई भाग नहीं होता है। लेकिन अगर थर्ड देखें तो क्या है, हिंड ब्रेन है। हिंड ब्रेन में क्या है, पोन्स है, सेरिबेलम है और मेड्यूला ऑब्लांगेटा है, ठीक है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे ब्रेन के बारे में, ब्रेन के पार्ट्स के बारे में, लोब्स के बारे में, और ब्रेन का फंक्शन मेन क्या क्या है इसके बारे में देखेंगे, और स्पाइनल कॉर्ड के बारे में भी देखेंगे इसका फंक्शन क्या क्या होता है। सेकेंडरी अगर देखें तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, सेकेंडरी क्या है, peripheral nervous system. Peripheral nervous system को हमने दो भागों में डिवाइड किया है। पहला है ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम और दूसरा है somatic nervous system. अब देखिए नाम से ही कंफर्म हो रहा है ऑटोनोमिक। ऑटोनोमिक मतलब क्या होता है, ऑटोमेटिक काम करना। बात करें इनवॉलेंट्री मूवमेंट को क्या करता है, कंट्रोल करके रखता है। जैसे ब्रीथ, ब्रीथ को हम रोक नहीं सकते, ये क्या होता है, ऑटोमेटिक होता है। आइरिस, आंख के अंदर जो आइरिस होता है उसका फैलना, कंस्ट्रिक्ट होना और कॉन्ट्रैक्ट होना, ये हो गया। थर्ड, हार्ट बीट करना, इसको भी हम क्या कर सकते हैं, रोक नहीं सकते। उसके बाद से जो हमारे डाइजेशन होता है, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है, इसको भी क्या होता है, कंट्रोल करके नहीं रख सकते, ये क्या होता है, मूवमेंट होता रहता है। तो ये क्या है, ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम है।
दूसरा देखेंगे somatic nervous system. Somatic nervous system में वॉलेंट्री मूवमेंट होता है, ठीक है, जैसे हाथ को उठाना, चलना, फिरना, दौड़ना, ये सारे किसके द्वारा होता है? somatic nervous system के द्वारा। अब ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम को देखिए दो भागों में डिवाइड किया गया है, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक। सिंपैथेटिक में देखिए, ये सिंपैथेटिक मतलब कोई भी चीज अचानक से होना, जैसे फियर, फाइट एंड फ्लाइट। जैसे एक एग्जांपल अच्छे से लें कि अचानक से हम क्या है, रूम में है और वहां पे क्या आ जाए, शेर आ जाए और हम क्या हो जाए, अचानक से डर जाए, तो इसको रेगुलेट कौन करता है? Sympathetic nervous system. या फिर जैसे मान लीजिए हम सोए हों और अचानक से हमारे रूम में जैसे कोई बोल दे, डरा दे कि भूत आ गया और हमारे डायरेक्ट से आके क्या हो गए, परेशान हो गए, तो इसको कंट्रोल करने कौन काम करता है? Sympathetic nervous system. इसमें दूसरा है parasympathetic nervous system. Parasympathetic nervous system rest condition में क्या करता है, इसको कंट्रोल करके रखता है। जैसे बात करें अगर हम सोए हुए हों या फिर रेस्टिंग पीरियड में हों, तो उस कंडीशन में ये एनर्जी को क्या करता है, स्टोर करके रखता है और ये मेंटेन करके रखता है, ठीक है। तो ये नर्वस सिस्टम जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका क्लासिफिकेशन हमने देखा। अब देखेंगे हमारे पूरे बॉडी में नर्वस सिस्टम का क्लासिफिकेशन हमने देख लिया, लेकिन ये सारा जो होता है न्यूरॉन्स के द्वारा होता है। तो इसमें देखेंगे तो मेनली दो टाइप्स के न्यूरॉन्स है। वैसे न्यूरॉन्स तो तीन टाइप्स के हैं, लेकिन हमने दो टाइप्स के न्यूरॉन्स यहाँ बता रहे हैं। पहला है सेंसरी न्यूरॉन्स और दूसरा है मोटर न्यूरॉन्स। इसी के द्वारा हमारे बॉडी में हर एक एक्टिविटी होती है, हर एक इंफॉर्मेशन हर एक बॉडी के पार्ट्स तक, टिश्यू तक, सेल्स तक पहुंचते हैं। अब पहला है सेंसरी न्यूरॉन्स। सेंसरी न्यूरॉन्स को हम बोलते हैं afferent nerve. The nerve bring the impulse from various organs to brain and spinal cord. अब सेंसरी नर्व मतलब क्या है? अब देखिए नर्व क्या करता है, जितने भी इंपल्स हैं उसका क्या करता है, सारे ऑर्गन से ले आके ब्रेन को पहुंचाता है। जैसे हमने कहा कि हमने हॉट प्लेट पे क्या किया, हाथ रखा, हाथ रखा तो हमारे हाथ जलने लगा, मतलब वहां पे क्या हुआ, एक इंफॉर्मेशन मिली और वो तुरंत हमारे ब्रेन को गया। तो ये क्या करता है, ब्रेन को इंफॉर्मेशन ले जाने का काम कर रहा है। दूसरा है मोटर न्यूरॉन्स, इफरेंट नर्व्स। ये क्या करता है, ब्रेन से जो इंफॉर्मेशन है वो क्या करेगा, हमारे बॉडी को पहुंचाएगा। The nerves carry the impulse from brain spinal cord to motor nerve end. जैसे अगर इंपल्स का देखा जाए तो जो एंड पॉइंट होता है उसको ये इंफॉर्मेशन पहुंचाने का काम करता है, ठीक है।
नेक्स्ट देखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ न्यूरॉन्स। तो न्यूरॉन्स का स्ट्रक्चर आपको पता है, आप बचपन से ही पढ़ते हुए आ रहे हैं, सिक्स्थ स्टैंडर्ड से लेके ट्वेल्थ टेंथ सारे जगह आपने पढ़ा है। तो ये एक नॉर्मल क्या है, न्यूरॉन्स का स्ट्रक्चर है, जिसमें क्या है, ये एक्सॉन है, ये नोड ऑफ रैनवियर है, यहाँ पे सेल है इसके, और न्यूक्लियस भी इसके अंदर पाए जाते हैं, डेंड्राइट्स हैं और माइलिन शीथ भी पाए जाते हैं और स्वाइन सेल है। तो इसको हम नेक्स्ट वीडियो में डीपली देखेंगे, अभी नॉर्मली हम क्लासिफिकेशन देख रहे हैं। अच्छा, ये न्यूरॉन्स काम कैसे करते हैं, जैसे अभी हमने आपको बताया कि motor neurons afferent the nerve carry the impulse from brain to spinal cord. अब जैसे देखिए यहाँ पे ये क्या है, न्यूरॉन्स हैं। हमने अलग-अलग न्यूरॉन्स इसलिए लिया है ताकि आपको समझने में आसानी होगी। जैसे अगर बात करें, हमारे बॉडी में बहुत ज्यादा न्यूरॉन्स होते हैं, करोड़ों के संख्या में होते हैं, ट्रिलियन की संख-, उनकी संख्या होती है। तो ये क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए एक न्यूरॉन्स ये हो गया, एक न्यूरॉन्स ये हो गया, एक न्यूरॉन्स ये हो गया। तो ये क्या करेंगे, अगर मान लीजिए ये फिंगर में क्या है, हमारे उंगली में ये न्यूरॉन्स है, यहाँ हमने क्या किया, हॉट प्लेट को रखा और हॉट प्लेट पे अपने फिंगर को रखा, तो ये न्यूरॉन्स क्या करेंगे, इंफॉर्मेशन इस न्यूरॉन्स को पहुंचाएंगे और ये न्यूरॉन्स इंफॉर्मेशन इस न्यूरॉन को पहुंचाएगा और ये न्यूरॉन्स इंफॉर्मेशन आगे प्रोसीड करेगा और डायरेक्टली हमारे ब्रेन को इंफॉर्मेशन पहुंचेगा। तब हम क्या करते हैं, अपने हाथ को हटा लेते हैं। तो न्यूरॉन्स जो हमारे बॉडी में ऐसे वर्क करते हैं। बाकी हम थ्री डी एनिमेशन के थ्रू कोशिश करेंगे कि आपको ये वीडियो को हम पहुंचाएं। बाकी देखेंगे टाइप्स ऑफ सेंसेशन। सेंसेशन कितने टाइप्स के होते हैं, तो पहला है जनरल सेंसेशन और दूसरा है स्पेशल सेंसेशन। ठीक है, तो जनरल सेंसेशन में क्या है, टच, पेन, प्रेशर, टेम्परेचर। अब देखिए हमारे स्किन में रिसेप्टर होते हैं, सेंसरी, सेंसरी रिसेप्टर। अगर कोई व्यक्ति हमें टच करता है तो क्या होता है, हमें महसूस होता है। कभी पेन होता है, जैसे मान लीजिए हमने प्रिक कर दिया तो क्या होगा, महसूस होगा। प्रेशर, जैसे हवा चल रहा है या फिर हम बाइक चला रहे हैं, उस कंडीशन में हमारे बॉडी पे दबाव पड़ रहा है, तो इस कंडीशन में प्रेशर पड़ता है, तो किस, किसके द्वारा, ये सारे न्यूरॉन्स के द्वारा हमें क्या होता है, सेंसेशन मिलता है। फोर्थ है टेम्परेचर। टेम्परेचर जैसे कहाँ पे हाई टेम्परेचर है, कहाँ पे लो टेम्परेचर है, या फिर, अ, हम कैसे, कितनी धूप है, ठंड है, ये सारे क्या करते हैं, हम इसी के द्वारा तो, अ, अपने आप को पता कर पाते हैं कि हाँ यार बहुत धूप लग रही है या बहुत ठंडी है। अब देखिए स्पेशल सेंसेशन में क्या करते हैं, बैलेंस। हमारे बॉडी को क्या करना है, बैलेंस बनाना है। जैसे मान लीजिए कोई बहुत पतली पटरी पे साइकिल चला लेता है, तो ये किसके द्वारा होता है, हमारे बॉडी उसको बैलेंस बना के रखता है। हियरिंग, सुनने की क्षमता। अब जैसे मान लीजिए यहाँ से हम किसी को चिल्ला के दूसरे रूम में बोले तो वो सुन रहा है, तो ये भी एक तरह से बोले तो सेंसेशन का ही है। विजन, विजन मतलब क्या है, हम देख रहे हैं, मतलब चीजों को अपने से दूर देख पा रहे हैं, तो ये भी एक स्पेशल टाइप का सेंसेशन है। टेस्ट मतलब खानों का टेस्ट करना, अलग-अलग चीजों को हम खा रहे हैं जैसे मान लीजिए कभी हम बहुत तीखा खा रहे हैं तभी टेस्ट मिल रहा है, मीठा खा रहे हैं तभी टेस्ट मिल रहा है, कड़वा खा रहे हैं तभी टेस्ट मिल रहा है, नमकीन खा रहे हैं तभी टेस्ट मिल रहा है। तो ये भी किसके द्वारा हो? सेंसेशन के द्वारा है। अफ्लेक्शन, अफ्लेक्शन मतलब क्या करते हैं, हम किसी चीज को सूंघ लेते हैं। जैसे मान लो किसी के घर में बहुत अच्छा पनीर बन रहा हो तो क्या करते हैं, हम सूंघ के ही पता कर लेते हैं। या कहीं पे पूड़ी तल रही हो तो उसके द्वारा भी क्या करते हैं, हम सूंघ लेते हैं। या ऑफ्लेक्शन के द्वारा क्या होता है, हमें पता चल जाता है। ठीक है, तो अब जो है कोई भी अगर आपको डाउट है तो प्लीज आप कमेंट करके जरूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और बाकी हम इसका जो मेन क्लासिफिकेशन है, ब्रीफ क्लासिफिकेशन, हम नेक्स्ट वीडियो में लेके आएंगे। Okay, thank you.